हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Pawan Negi और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास टेंथ Chemistry का एक टॉपिक चैप्टर जिसका नाम है acid bases and salts. Acids, bases and salts, और ये इस सीरीज़ का सेकंड पार्ट है। तो इससे पहले वाले पार्ट में हम लोग बेसिक इंट्रोडक्शन देख चुके हैं एसिड और बेसिस का और उनका क्लासिफिकेशन। तो अभी हम देखने वाले हैं प्रिपरेशन, एसिड को कैसे बनाया जाता है और बेसिस को कैसे बनाया जाता है। तो पहले देख लेते हैं हम एसिड का प्रिपरेशन, एसिड को कैसे बनाते हैं। तो नंबर वन है भाई फ्रॉम नॉन मेटल्स, ठीक है। नॉन मेटल से हम कैसे बनाएँगे एसिड को, नॉन मेटल्स। तो अगर हम क्या करेंगे, नॉन मेटल की रिएक्शन करेंगे तब भी एसिड बन जाते हैं। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन और क्लोरीन की अगर आप रिएक्शन कराओ तो ये बन जाता है hydrogen chloride. Basically hydrogen chloride gas है, इसको आप वाटर में डिजोल्व करोगे तो ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड बन जाएगा। इन द सेम वे आप हाइड्रोजन और ब्रोमीन की रिएक्शन से बना सकते हो एच बी आर, इसको बैलेंस करूंगा मैं तो ऐसा हो जाएगा। और हाइड्रोजन और आयोडीन की रिएक्शन से हम बना सकते हैं एच आई। तो ये एक तरीका है एसिड बनाने का। दूसरा है, दूसरा तरीका है from acidic oxide. From acidic oxide. Acidic oxide क्या होते हैं भाई? एक बात आपने हमेशा ध्यान रखनी है, नॉन मेटल्स के जो ऑक्साइड्स हैं वो क्या होते हैं? Oxides of non metals are acidic in nature. Why they are in acidic nature? क्योंकि वो वाटर के साथ रिएक्शन करने पर एसिड देते हैं। फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड, ये नॉन मेटल का ऑक्साइड है। ऑक्साइड का मतलब किसी भी एलिमेंट और ऑक्सीजन का कंपाउंड, तो इसमें ऑक्सीजन आपको दिख रहा है और एक नॉन मेटल है कार्बन, ठीक है। तो ये हो गया ऑक्साइड। इसको अगर हम वाटर के साथ ट्रीट कराएंगे तो ये बना देता है एच टू सी ओ थ्री, ये है तो एसिड बन गया, ये है carbonic acid. In the same way sulphur dioxide plus H two O, ये बना देता है एच टू एस ओ थ्री, इसका नाम है सल्फ्यूरस एसिड। ऐसी S O three plus H two O, ये बना देगा एच टू एस ओ फोर, ये है sulphuric acid. And P two O five phosphorus pentoxide plus H two O, ये बना देगा, बना देगा H three P O four. Balancing फिलहाल इतनी ज़रूरत है नहीं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये हैं नॉन मेटल के ऑक्साइड। इनकी वाटर के साथ हमने जब रिएक्शन की तो इन्होंने बनाए एसिड। तो ये एसिड बनाने का एक तरीका हो गया, राइट। अगेन तीसरा मेथड देखिए फ्रॉम सॉल्ट्स।
from salt. तो सॉल्ट का डेफिनेशन मैं आपको इसके पहले वाले वीडियो में दे चुका हूँ। तो सॉल्ट की अगर हम क्या कराएँगे, जो नॉन वोलेटाइल सॉल्ट एसिड हैं उनको अगर हम क्या करेंगे, salt of more volatile acid के साथ रिएक्शन करेंगे तो क्या हो जाता है, आपके एसिड बनते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए, नॉर्मल सॉल्ट, नॉर्मल सॉल्ट क्यों कह रहे हैं हम, अभी आपको पता चलेगा। नॉर्मल सॉल्ट, राइट, और इसकी हमने मान लीजिए सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराई, सल्फ्यूरिक एसिड वो भी कॉन्सेंट्रेटेड, ठीक है। तो ये क्या बनता है, एक दूसरा सॉल्ट बनता है जिसको हम कहते हैं एसिडिक या एसिड सॉल्ट, और दूसरा बनता है एसिड। तो आप देखिए फॉर एग्जांपल हमारे पास है के एन ओ थ्री, ये है भाई पोटेशियम नाइट्रेट। तो पोटेशियम नाइट्रेट किसका सॉल्ट होगा, ये है नाइट्रिक एसिड का सॉल्ट, ठीक होगा। इसको अगर हम रिएक्शन कराएँगे H two S O four के साथ, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो सॉल्ट का डेफिनेशन मैंने आपको बताया है। अगर आप एसिड के हाइड्रोजन को रिप्लेस करते हो विद अ मेटल तो आपको बनता है salt. So potassium nitrate is a salt of, salt of nitric acid. इसकी हमने H two S O four के साथ जब रिएक्शन करवाई तो ये क्या बना रहा है, सल्फ्यूरिक एसिड किसके साथ सॉल्ट बनाएगा। अब आप देखिए पोटेशियम और सल्फ्यूरिक एसिड का सॉल्ट बनेगा। तो सल्फ्यूरिक एसिड आपको पता है कैसा एसिड है, डाई बेसिक एसिड है, तो दो टाइप के सॉल्ट बन सकते हैं। एक बार में एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करते हैं फॉर एग्जांपल, तो ये बन जाएगा के एच एस ओ फोर। इसका नाम है भाई potassium, potassium hydrogen, hydrogen sulphate, ठीक है। तो ये एसिड का सॉल्ट बन गया, मतलब ये सल्फ्यूरिक एसिड का सॉल्ट बन गया। अब एक बार यहाँ ध्यान दीजिए, जो सल्फ्यू जो नाइट्रिक एसिड है वह है मोर वोलेटाइल, मतलब ये जल्दी वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और ये सल्फ्यूरिक एसिड है लेस वोलेटाइल। तो लेस वोलेटाइल क्या करेगा, जो लेस वोलेटाइल एसिड है वो मोर वोलेटाइल एसिड के सॉल्ट से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, अपना सॉल्ट बनाएगा। तो ये सल्फ्यूरिक एसिड और किसका सॉल्ट है, पोटेशियम का सॉल्ट है, राइट। तो ये बन गया आपका पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फेट। साथ में बनेगा जो वोलेटाइल एसिड है वो डिस्प्लेस हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से H और यहाँ से NO3 reaction करके बना देंगे HNO3। तो ये क्या बना है, एसिड बना है जो है volatile acid, right, volatile acid. तो हम बेसिकली एसिड बना रहे हैं, तो यहाँ देखिए एसिड बन गया। तो करना कुछ भी नहीं है, आपने लेस वोलेटाइल एसिड, वोलेटाइल का मतलब जो इजीली वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है उसको कहते हैं वोलेटाइल, और जो नहीं होता है वो है नॉन वोलेटाइल या लेस वोलेटाइल। तो H two S O four की रिएक्शन अगर आप एन ए सी एल के साथ रिएक्शन करवाओगे तो यहाँ सल्फ्यूरिक एसिड और सोडियम का क्या सॉल्ट होगा, ये होगा N A H S O four, दो सॉल्ट बनते हैं। तो ये है सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट प्लस यहाँ देखिए H, यहाँ सी एल, तो बन गया नहीं बन गया एसिड, तो ये एक एसिड हो गया। ठीक है, तीन मेथड आपको मैंने बता दिया एसिड बनाने के। नंबर फोर आप देखिए, नंबर फोर मेथड है by oxidation of non metals, by oxidation of non metals. तो नॉन मेटल का ऑक्सीडेशन, मान लीजिए सल्फर अगर है तो सल्फर की अगर हम क्या करेंगे, नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करेंगे, ठीक है, तो नाइट्रिक एसिड क्या है भाई, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब ये क्या कर देता है, इसका ऑक्सीडेशन कर देता है। इसका ऑक्सीडेशन मतलब सल्फर का ऑक्सीडेशन करेगा तो ये बनाता है सल्फर का oxo acid H two S O four plus साथ में एन ओ टू और एच टू ओ। मतलब जो नाइट्रिक एसिड है वो खुद, खुद किस में चेंज हो गया, एन ओ टू में, और एच टू ओ साथ में बना, और इसने क्या किया, सल्फर को सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, ऐसे ही अगर आप फास्फोरस के साथ भी रिएक्शन करेंगे तो एच एन ओ थ्री, तो ये बन जाएगा फॉस्फोरिक एसिड, फास्फोरस का acid H three P O four plus साथ में बन रहा है N O two plus H two. इसको बैलेंस हम लोग नहीं कर रहे हैं फिलहाल, इतनी ज़रूरत है नहीं, राइट। तो इस तरीके से आपने देखा कि जो नॉन मेटल है उसको एसिड क्या कर दे रहा है, ऑक्सीडाइज कर दे रहा है। तो नॉन मेटल का ऑक्सो एसिड प्लस साथ में एन ओ टू और एच टू ओ बनेगा। तो ये कुछ मेथड मैंने आपको बताए किसके, एसिड को प्रिपेयर करने की। अब आप देखिए बेसिस को हम कैसे प्रिपेयर करते हैं। तो बेस को बनाने के मेथड हैं नंबर वन फ्रॉम मेटल्स, ठीक है। तो मेटल की अगर हमने क्या कराई, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराई, अगर हमने मेटल की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराई तो मेटल का ऑक्साइड बनेगा भाई। अब मेटल का ऑक्साइड, सोडियम का ऑक्साइड का फॉर्मूला एन ए टू होगा, आपको वैलेंसी पता होगी तो आप बता सकते हैं फॉर्मूला ऐसा होगा। मैग्नीशियम का रिएक्शन आप कराएँगे ऑक्सीजन के साथ तो फॉर्मूला होगा एम जी ओ, तो मैग्नीशियम का ऑक्साइड। एज सच ये बेस नहीं है, these are basic oxide. तो ये भी बेस में हमने पढ़ा था इनको। तो ये बेसिक ऑक्साइड क्यों है भाई, क्योंकि हमने क्या कहा, इनकी अगर मैं वाटर के साथ रिएक्शन करूंगा तो ये बना देगा मेटल का हाइड्रोक्साइड जो कि बेस है। In the same way M G O plus H two O ये बना देगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो हुआ कि नहीं हुआ बेस का formation? Basically metal hydroxide base हैं और मेटल ऑक्साइड बेसिक हैं। तो जब इन बेसिक ऑक्साइड को हम वाटर के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं तो बन रहा है बेस, राइट।
तो ये पहला मेथड है फ्रॉम मेटल। दूसरा मेथड आपकी बुक्स में कई बार दिया होता है फ्रॉम बेसिक ऑक्साइड। तो ये वही बात है जो हमने यहाँ देखी है फ्रॉम बेसिक ऑक्साइड। तो फ्रॉम बेसिक ऑक्साइड में क्या है भाई, जो भी बेसिक ऑक्साइड है ये वही हो गया ऊपर वाला मेथड, ऑलमोस्ट दोनों एक ही हो गए, फिर भी लिख लीजिए, राइट। तो जो मेटल के ऑक्साइड है वो वाटर के साथ रिएक्शन करके मेटल के हाइड्रोक्साइड दे रहे हैं, राइट। आप चाहो तो M G O plus H two अगर आप रिएक्शन कराओगे तो ये बन जाएगा M G O H whole twice, ठीक हो जाएगा। ऐसे अगर आप पोटेशियम की रिएक्शन कराओगे तो ये वाटर के साथ रिएक्शन करके क्या देगा, ये देगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो एक चीज़ हमने कंक्लूड करनी है कि जो मेटल के ऑक्साइड हैं, ज़्यादातर केसेस में मेटल के ऑक्साइड आप देखोगे they are basic. और ऊपर हमने देखा जो नॉन मेटल के ऑक्साइड हैं, नॉन मेटल के जो ऑक्साइड हैं वो होते हैं एसिडिक, राइट। तो ये दो मेथड हो गए। तीसरा मेथड देखिए फ्रॉम सॉल्ट्स। जैसे हमने सॉल्ट से एसिड बनाया है, सॉल्ट से हम बेस भी बना सकते हैं, ठीक होगा। तो हमने क्या करना है, सॉल्ट को स्ट्रॉन्ग बेस के साथ अगर आप रिएक्शन करेंगे, फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम क्लोराइड की अगर हम क्या करेंगे, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करेंगे, तो स्ट्रॉन्ग बेस है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसके साथ अगर हम रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा भाई, एल्यूमिनियम और OH आपस में कंबाइन करके बनाएँगे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, जो कि बेस है। हमने पता है मेटल का हाइड्रोक्साइड बेस है, भले ये एल्कली नहीं है क्योंकि ये वाटर सॉल्युबल नहीं होता है। और साथ में क्या बनेगा, Na और Cl का कंपाउंड, तो ये हो गया NaCl। आप चाहो तो इसको बैलेंस कर सकते हो। इन द सेम वे अगर हम रिएक्शन कराएँगे FeSO4, इसका नाम ये है एल्यूमिनियम क्लोराइड, ये है ferrous sulphate plus NaOH, इनकी आप रिएक्शन कराओ तो आप देखिए क्या बनेगा, Fe और OH का कंपाउंड, तो ये होगा FeOH whole twice, यहाँ पर आयरन की वैलेंसी है 2, ठीक है, और यहाँ बनेगा Na2SO4। तो ये एक सॉल्ट बन रहा है, यहाँ था सोडियम क्लोराइड, यहाँ है सोडियम सल्फेट, ये बना एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ये बना आयरन 2 हाइड्रोक्साइड। तो बेसिकली ये क्या है, एक ये है एक बेस। तो ये मेथड हो गया बेस बनाने के। एक और मेथड देख लीजिए, by decomposition of salt, by decomposition of salt. तो सॉल्ट्स के डिकम्पोजिशन से भी क्या बनते हैं भाई, बेस बनते हैं। बेस ऐसा नहीं, आप सोचिए बेसिक ऑक्साइड बनते हैं, और बेसिक ऑक्साइड को वाटर में आप डिजोल्व करो तो वो बेस बना देता है। फॉर एग्जांपल लेड नाइट्रेट आपके पास है, P B N O three whole twice, इसको जब आप हीट करते हो तो ये बनाता है lead oxide plus N O two plus O two.
ठीक है, तो ये क्या है आपका बेसिक ऑक्साइड, तो ये भी बेस ही है, इसको आप वाटर में साथ ट्रीट करोगे तो ये क्या बना देगा, base, right. In the same way अगर आप कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करोगे, ये है लेड नाइट्रेट, ये है कैल्शियम कार्बोनेट, तो ये बना देगा C A O plus C O two. तो यहाँ देखिए मेटल का ऑक्साइड बना है और मेटल का ऑक्साइड आपको पता है क्या होते हैं, बेस या बेसिक नेचर के होते हैं। तो ये कुछ मेथड मैंने आपको बताए to prepare acids and bases. इसके बाद हम देखते हैं इनकी प्रॉपर्टीज़, एसिड और बेसिस की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, बहुत ही आसान। तो आप देखिए फिजिकल प्रॉपर्टी अगर आप देखोगे तो हमने कहा जो एसिड्स हैं they are sour in taste, generally sour in taste, ठीक होगा। और जो मिनरल एसिड हैं, मिनरल एसिड का एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, एच सी एल हो गया, एच एन ओ थ्री हो गया, H two S O four हो गया, they are highly corrosive. Highly corrosive का क्या मतलब है, ये मेटल के साथ रिएक्शन करके उसको डिकम्पोज कर देते हैं, ऐसा आप समझिए, मेटल के साथ रिएक्शन करके उसको डिटरॉइट कर देते हैं, ठीक है, कोरोजन करके आपने पढ़ा होगा। तो ये जो मिनरल एसिड है ये बहुत कोरोसिव हैं, या आप ऐसा समझ लीजिए बहुत हार्मफुल हैं, और ये मेटल के साथ भी रिएक्ट करके उसको डिकम्पोज कर देते हैं, ऐसा आप समझ सकते हैं। So mineral acids are highly corrosive. और इंडिकेटर्स आपने देखे होंगे, तो इंडिकेटर्स के साथ ये क्या करते हैं, ठीक है, ये क्या कर देते हैं, ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये कुछ फिजिकल प्रॉपर्टी है एसिड की। बेसिस में अगर आप देखोगे तो बेसिस हमने कहा they are bitter in taste. अगर आप उनकी टेस्ट की बात करोगे तो ये बिटर हैं। जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड कोरोसिव होते हैं, वैसे ही जो स्ट्रॉन्ग बेस हैं N A O H, K O H और भी कुछ हो सकते हैं, they are also highly corrosive. ये बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, खतरनाक समझ लीजिए आप, और ये स्किन के लिए भी हार्मफुल होते हैं, राइट। मेटल के साथ भी रिएक्शन कर देते हैं। अगर आप इंडिकेटर्स के साथ इनका रिएक्शन देखोगे, so these convert red litmus to blue, ठीक होगा, ये हो गया। तो ये कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज थी। केमिकल प्रॉपर्टीज अगर हम देखेंगे एसिड और बेसिस की, ठीक है, सो केमिकल प्रॉपर्टीज में क्या है भाई, केमिकल प्रॉपर्टीज में है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में आपको पहले भी बता चुका हूँ, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में क्या होगा, जो एसिड है वो बेस के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट एंड वाटर बनाएगा। फॉर एग्जांपल NaOH और HCl। तो सॉल्ट एंड वाटर, सॉल्ट क्या होगा, Na और Cl का कंपाउंड, तो Na और Cl का compound NaCl plus H2O, right. ऐसी अगर आप क्या करो, KOH ले लो, यहाँ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये एक्वा सोल्यूशन में हो रहा है, मैं बार बार एक्वस नहीं लिख रहा हूँ तो ये अंडरस्टूड होगा कि ये एक्वा सोल्यूशन में हो रहा है। आप दूसरा एसिड ले लो H2SO4, तो यहाँ क्या होगा, पोटेशियम और सल्फेट आयन का कंपाउंड, तो ये होगा K2SO4, valencies आपको पता होंगी, साथ में बनेगा H2O, मैं बैलेंस नहीं कर रहा हूँ। तो ये हो गया पोटेशियम सल्फेट, ये एक सॉल्ट है, सोडियम क्लोराइड ये एक सॉल्ट है, ठीक है, साथ में वाटर भी बन रहा है। आप मेटल के ऑक्साइड के साथ भी सेम रिएक्शन करवा सकते हैं। For example C A O plus H C L, तो ये क्या बना देगा, कैल्शियम और क्लोरीन का कंपाउंड होगा भाई सी ए सी एल टू, साथ में बनेगा एच टू ओ, तो क्या बना, सॉल्ट एंड वाटर। तो इसको हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। अगर हम क्या करेंगे, इनकी रिएक्शन करवाएँगे एक्टिव मेटल के साथ, किनकी रिएक्शन, एसिड की reaction with reaction with active metal. अब एक्टिव मेटल क्या है आप लोगों को पता होगा, ठीक है, जो हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं उन मेटल्स को हम एक्टिव मेटल कहते हैं। तो एक्टिव मेटल के कुछ एग्जाम्पल हैं, सोडियम है, पोटेशियम है, ठीक है, इसके साथ साथ एल्यूमिनियम है, जिंक है, आयरन है, ये सारे एक्टिव मेटल्स हैं। तो एक्टिव मेटल क्या करते हैं भाई, एक्टिव मेटल की अगर आप रिएक्शन करोगे डाइल्यूट एसिड के साथ, तो ये बनाते हैं सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकाल देते हैं। तो आपको रिएक्शन ऐसा याद करने की भी जरूरत नहीं है। तो मान लीजिए कोई भी एक्टिव मेटल ले लीजिए Na, कोई भी एसिड ले लीजिए डाइल्यूट HCl, तो सॉल्ट बनेगा Na और Cl का क्या कंपाउंड होगा, NaCl, और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। आप चाहो तो इस रिएक्शन को बैलेंस भी कर सकते हो, मैं बैलेंस नहीं कर रहा हूँ रिएक्शन क्योंकि इतनी ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। तो अगर आप बैलेंस करके लिखेंगे तो इस तरीके की ये रिएक्शन हो जाएगी। आप कोई और मेटल ले सकते हैं, Zn ले सकते हैं यहाँ से, यहाँ से H two S O four ले सकते हैं, तो बनेगा क्या भाई, जिंक और सल्फेट का कंपाउंड बनेगा। तो जिंक की वैलेंसी होती है दो, तो फॉर्मूला हो जाएगा Z N S O four plus H two, बहुत ही आसान। तो इस तरीके से हो जाएगा। इसके बाद ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि अगर क्या करेंगे हम, एसिड की रिएक्शन करेंगे विद सम सॉल्ट, ठीक है, reaction with salt, reaction with salt. तो रिएक्शन विद सॉल्ट्स में कुछ तो हम देख चुके हैं, कुछ मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर हम लेस वोलेटाइल एसिड जैसे एच टू एस ओ फोर की रिएक्शन कराएँगे किसी सॉल्ट के साथ और वो सॉल्ट है मोर वोलेटाइल एसिड का, तो यहाँ देखिए एसिड है एच टू एस ओ फोर जो कि लेस वोलेटाइल है, ये किसका सॉल्ट है, एच सी एल का सॉल्ट है, H C L is more volatile, तो क्या रिएक्शन होगी, सोडियम के साथ सल्फ्यूरिक एसिड का सॉल्ट बनेगा। तो ये बन जाएगा N A H S O four, साथ में क्या बनेगा, एक एसिड फ्री हो जाएगा एन ए सॉरी एच और सी एल। तो ये हमने एसिड बनाने के मेथड में भी देखा था, right. In the same way अगर आप क्या करेंगे, H two S O four की रिएक्शन कराएँगे with sodium nitrate N A N O three, तो क्या बनेगा यहाँ, सॉल्ट बन जाएगा किसका, सोडियम के साथ सल्फ्यूरिक एसिड का। तो ये हो जाएगा N A H S O four plus साथ में बनेगा, क्या बनेगा भाई, एसिड बनेगा कौन सा, हाइड्रोजन और नाइट्रेट का, तो ये बनेगा एच एन ओ थ्री। तो ये हो गया। एक और बात आप देखिए, अगर हम मेटल कार्बोनेट, मेटल कार्बोनेट के साथ, मेटल कार्बोनेट भी सॉल्ट है, मेटल कार्बोनेट के साथ एसिड की रिएक्शन कराते हैं। मेटल कार्बोनेट का मतलब मान लीजिए ये है sodium carbonate N A two C O three. Metal carbonate के साथ अगर आप एसिड की रिएक्शन करवाते हैं, फॉर एग्जांपल एच सी एल, तो इनसे क्या बनेगा, इनसे बनेगा भाई एक सॉल्ट एन ए और एच सी एल का क्या सॉल्ट होगा, एन ए सी एल, साथ में बनता है carbon dioxide plus H two O. ये हो गया मेटल कार्बोनेट के साथ। ऐसी अगर आप मेटल बाइकार्बोनेट NaHCO3 को हम कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, इनकी अगर आप रिएक्शन करेंगे एसिड के साथ तो ये क्या बनेगा, यहाँ भी एक सॉल्ट बनेगा, तो NaCl साथ में बनेगा carbon dioxide plus H two O. Balance नहीं किया है मैंने, बट रिएक्टेंट और प्रोडक्ट यही होंगे। बैलेंस की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है भी नहीं फिलहाल, जब तक कि आपको बोला ना जाए बैलेंस करके लिखो। तो ये ध्यान देना है, जब भी एसिड की रिएक्शन हम करते हैं मेटल कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट के साथ, तो वो रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर तो बनता ही बनता है, साथ में सॉल्ट भी बनता है। चाहो तो आप दूसरा एसिड ले लीजिए, ठीक है, मान लीजिए मैंने ले लिया H two S O four और यहाँ ले लेता हूँ मैं दूसरा carbonate K two C O three, तो रिएक्शन अभी भी वही होगी भाई, सॉल्ट बनेगा किसका, पोटेशियम और सल्फ्यूरिक एसिड का। तो मान लीजिए ये बनता है के टू एस ओ फोर एक सॉल्ट बनता है, पोटेशियम और हाइड्रोजन सल्फ्यूरिक एसिड के दो सॉल्ट बन सकते हैं, एक है पोटेशियम सल्फेट, एक है potassium hydrogen sulphate, K two S O four और के एच एस ओ फोर भी बन सकते हैं। तो मान लीजिए मैं ये वाला लिख रहा हूँ plus C O two plus H two, हो गया। तो बहुत ही आसान। इसके बाद लिखिए नेक्स्ट रिएक्शन है, कुछ प्रॉपर्टीज हम देख लेते हैं बेसेस की। तो बेसेस की क्या प्रॉपर्टी है भाई, बेसेस की कुछ प्रॉपर्टी अगर हम देखेंगे तो बेस क्या है, सॉल्ट के साथ रिएक्शन करके, जो अमोनियम सॉल्ट है बेसिकली, उसके साथ रिएक्शन करके क्या करते हैं, अमोनिया को डिस्प्लेस कर देते हैं, ऐसा भी आप समझ लीजिए। अब आप देखिए ये है NaOH, ये है लेस वोलेटाइल, Less volatile in the sense ये इजीली वेपर में कन्वर्ट नहीं होता है। ये वैसे ही है जैसे हमने एसिड में देखा था। तो इसकी अगर आप सॉल्ट के साथ रिएक्शन कर देंगे, ये एक सॉल्ट है जिसका नाम है अमोनियम क्लोराइड। तो होगा क्या अब? अब आप देखिए Na और Cl का एक सॉल्ट बन जाएगा, एक दूसरा सॉल्ट बन जाता है NaCl, क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड अपना सॉल्ट बनाएगा Cl के साथ रिएक्शन करके, तो ये NaCl हो गया। और साथ में यहाँ से क्या निकलती है, अमोनिया निकलती है और साथ में बनती है वाटर, अमोनिया प्लस वाटर। तो देखिए ये क्या, यहाँ देखिए ये एक लेस वोलेटाइल क्या है, बेस है। तो यहाँ ये दोनों आपको इनको इस तरीके से भी लिख सकते हैं इस रिएक्शन को, क्योंकि अमोनिया और वाटर आपस में मिलके बनाते हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो ये क्या होगा, एक मोर वोलेटाइल बेस बनेगा। ये बिल्कुल वैसी रिएक्शन है जैसे हमने एसिड में देखी थी। So it is more volatile base. Ammonia plus water बना और ये दोनों कंबाइन करके क्या बना रहे हैं, अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना रहे हैं। ठीक हो गया। तो इस तरीके से रिएक्शन हो गई। ऐसी अगर आप क्या करेंगे और दूसरे मेटेलिक सॉल्ट के साथ रिएक्शन करेंगे, ये तो मेटेलिक सॉल्ट नहीं है क्योंकि यहाँ अमोनियम आयन मेटल नहीं है। मेटेलिक सॉल्ट के साथ अगर आप रिएक्शन कराते हैं, मेटेलिक सॉल्ट का मतलब मेटल जिसमें इन्वॉल्व हो, उसके साथ अगर आप क्या कराते हैं, बेस की रिएक्शन करवाते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस की, तो ये क्या बनाएगा भाई, एक सॉल्ट बनाएगा और साथ में यहाँ क्या बनेंगे, इनसॉल्यूबल हाइड्रोक्साइड। इनसॉल्यूबल हाइड्रोक्साइड का मतलब है ऐसे हाइड्रोक्साइड जो वाटर सॉल्यूबल नहीं होते हैं, राइट, और उनको हम एल्कली नहीं कहेंगे भले वो बेस हैं। तो मेटेलिक सॉल्ट मान लीजिए आपका सी you C L two है, क्योंकि कॉपर है तो इसलिए हम इसको मेटेलिक सॉल्ट कह रहे हैं। इसकी एन ए ओ एच के साथ में अगर आप रिएक्शन करा देंगे तो एक सॉल्ट बनेगा। किसका सॉल्ट बनेगा भाई, एन ए और सी एल का। तो ये बन गया एन ए सी एल। हमें ये ध्यान देना है कि रिएक्शन में हो क्या रहा है भाई। रिएक्शन में ये है जनरल रिएक्शन। अगर आप मेटेलिक सॉल्ट की स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तो एक दूसरा सॉल्ट बनता है और साथ में इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड बनता है। अब इन पर्टिकुलर कंपाउंड के फॉर्मूले हमें आने चाहिए लिखने, क्योंकि हमें वैलेंसी पता है जो कि क्लास नाइन्थ में हम लोग पढ़ चुके होते हैं, तो मैं वो अभी दोबारा आपको नहीं बता रहा हूँ। सो एन ए और सी एल का फॉर्मूला कंपाउंड होगा एन ए सी एल, और कॉपर और ओ एच का होगा C U O H whole twice, क्योंकि कॉपर की वैलेंसी यहाँ है टू। ठीक है, नहीं आता है समझ में तो मैं आपको बता देता हूँ। Copper two positive plus O H negative, तो आयन के ऊपर जितना चार्ज है वो इसकी वैलेंसी, इसके ऊपर जितना चार्ज है ये इसकी वैलेंसी, तो ये इसके साथ जाएगा और ये इसके साथ जाएगा, तो फॉर्मूला हो जाएगा C U O H whole twice. In the same way अगर आप F E C L three और एन ए ओ एच की रिएक्शन करवाएँगे तो एफ ई की कभी आपने टू ऑक्सीडेशन स्टेट भी देखी होगी, यहाँ है थ्री, चार्ज इसका थ्री है या वैलेंसी इसकी थ्री है, ऐसा आप समझ लीजिए। तो एन ए और सी एल का कंपाउंड होगा भाई एन ए सी एल, और यहाँ आयरन की तीन वैलेंसी है क्योंकि ये तीन क्लोरीन के साथ जुड़ा है, तो कितने हाइड्रोक्साइड लेगा ये अपने साथ, F E O H whole thrice, ठीक है। इन द सेम वे अगर आप जिंक सल्फेट के साथ रिएक्शन करवा देंगे एन ए ओ एच की, तो ये क्या बनाएगा, सोडियम और सल्फेट आयन का सॉल्ट, तो ये बनता है N A two S O four plus Z N O H whole twice. सब वैलेंसी का खेल है भाई, सोडियम आयन की वैलेंसी वन, सल्फेट आयन की वैलेंसी टू, आयन के ऊपर जितना चार्ज होगा वो उसकी वैलेंसी होती है। तो फॉर्मूला क्या होना चाहिए, N A two S O four, यही हमने लिखा भी है। तो ये कुछ मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई बेसिस की, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन तो बताया ही है भाई। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का मतलब एसिड और बेस रिएक्शन करके सॉल्ट एंड वाटर बनाते हैं, ठीक हो गया। इसके बाद एसिड के कुछ यूजेज हैं, वो आप बुक में से पढ़ लीजिए, इसमें कुछ समझाने के लिए है नहीं, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा हम देख लेते हैं एसिड रेन या एसिडिटी ऑफ रेन क्या होती है भाई, ठीक है। आपको पता है जो वाटर है वो जनरली क्या होता है, न्यूट्रल, ठीक है। अगर इस वाटर में एसिडिक करेक्टर आ गया, एसिडिक करेक्टर आ गया, कैसे आ गया acidic character, due to presence of acid, तो इसको हम कह लेते हैं एसिड रेन। तो अगर रेन वाटर में एसिड की प्रेजेंस एक अमाउंट से ज़्यादा है तो उसको हम कहते हैं एसिड रेन। और इसके लिए हमें समझना पड़ेगा पीएच, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो पीएच अगर 5.6 से क्या हो जाता है कम, जितना कम पीएच होगा उतना ज़्यादा एसिडिक करेक्टर होता है। तो अगर पीएच 5.6 से कम हो गया तो इस रेन को हम क्या कह लेते हैं फिर, एसिड रेन। तो एसिड रेन में कई सारे एसिड होते हैं भाई, जैसे इसमें सल्फ्यूरिक एसिड होता है एच टू एस ओ फोर, इसमें सल्फ्यूरस एसिड होता है एच टू एस ओ थ्री, इसमें नाइट्रिक एसिड होता है एच एन ओ थ्री, और इसमें नाइट्रस एसिड होता है। अब ये एसिड आए कहाँ से, ये हमें देखना पड़ेगा। तो भाई आप एयर पॉल्यूशन के बारे में जानते हैं, कई सारे फ्यूल्स जो हम जलाते हैं, पेट्रोल, डीजल, बाकी चीज़ें, उनमें क्या निकलती है, सल्फ़र प्रोड्यूस होती है, सल्फ़र उनमें होती है। तो जब ये सल्फ़र ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है तो ये बनाती है सल्फ़र डाइऑक्साइड। ये गैस है और ये एटमॉस्फेरिक एयर में चली जाती है। तो जब ये सल्फ़र डाइऑक्साइड हवा में है और पानी बरसा एच टू ओ, तो क्या बना दिया, H two S O four, H two S O three, sulphurous acid बन गया। तो एसिड रेन का कारण ये है।
ऐसे ही जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके सल्फर ट्राइऑक्साइड बना देती है। फिर सल्फर ट्राइऑक्साइड ये बारिश का पानी से रिएक्शन करके क्या बना रहा है, एच टू एस ओ फोर। तो अगर ऐसे सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड का अमाउंट बहुत ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा चांसेज हैं कि क्या होगा, एसिड रेन होगी। ठीक है, ऐसे ही नाइट्रोजन, नाइट्रोजन भी क्या करता है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो एयर में है ही है, ठीक है, और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके ये बना देता है एनओ। एक बात ध्यान रखिए, ये होता है एट वेरी हाई टेम्परेचर, ठीक है, वेरी हाई टेम्परेचर। और नॉर्मली इतना टेम्परेचर क्योंकि मिलता नहीं है, इस कंपाउंड का नाम है नाइट्रिक ऑक्साइड। नॉर्मली इतना टेम्परेचर होता नहीं है तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड नहीं बनेंगे, but still there are, there is high concentration of nitric oxide in the air. तो ऐसा क्यों है? दो कारण है भाई। ऐसा है लाइटनिंग की वजह से। लाइटनिंग आप देखते हैं जब बिजली चमकती है, अ, स्काई में तो लाइटनिंग में इतना टेम्परेचर होता है, या जो कंबशन इंजन है, कंबशन इंजन का मतलब जो भी ऑटोमोबाइल्स, जो गाड़ियाँ, बसेस, ट्रक्स, कार्स आप देख रहे हैं, उनके इंजन में भी क्या होता है, इतना टेम्परेचर हो जाता है कि ये जो वहाँ से क्या प्रोड्यूस हो रही है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन आपस में कंबाइन करके एनओ बना रहे हैं। अब क्या होगा भाई, ये एसिड कैसे बनेगा? जो एनओ है इसका नाम है नाइट्रिक ऑक्साइड, ये ऑक्सीजन के साथ फर्दर कंबाइन करके बनाता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2। फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब वाटर के साथ कंबाइन कर रहा है तो ये बनाता है nitrous acid HNO2 and nitric acid HNO3। तो अगर NO का अमाउंट काफ़ी ज़्यादा है तो NO2 का अमाउंट ज़्यादा होगा, NO2 का अमाउंट ज़्यादा होगा तो वो बारिश के पानी के साथ रिएक्शन करके ये दो एसिड बनाएगा, और ये दो एसिड बनाएगा तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, एसिड रेन क्या, ये एक कारण बन जाता है। ठीक है, इसके बाद हम आपको बताएँगे भाई इंडिकेटर्स। ठीक है, इंडिकेटर्स क्या होते हैं? बेसिकली इंडिकेटर कुछ सब्सटेंसेज हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंस हैं, वो बताते हैं whether a given substance is acid और बेस। इंडिकेट करते हैं, नाम से पता चल रहा है, इंडिकेट करते हैं whether the given substance is acid और बेस। तो उससे, उसको समझने के लिए हमें समझना पड़ता है एक चीज जिसको हम कहते हैं पीएच वैल्यू। अब पीएच क्या है भाई? P is for potence, potence का मतलब है strength, H for hydrogen ion, hydrogen ion या एच पॉजिटिव या इसको हाइड्रोनियम आयन भी कह लेते हैं हम लोग, एक ही बात है। ठीक है, तो अब आप देखिए भाई, पीएच वैल्यू क्या बताती है हमें? वेदर द गिवन सब्सटेंस और गिवन सॉल्यूशन इज़, क्या वो एसिडिक है, क्या वो बेसिक है, क्या वो न्यूट्रल है, ये बताता है हमें पीएच वैल्यू, राइट। अब पीएच वैल्यू निकालेंगे कैसे भाई? पीएच का फॉर्मूला होता है minus of log hydrogen ion concentration. तो लॉग एक फंक्शन है भाई, मैथमेटिकल फंक्शन है, इसका क्या काम है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो पीएच का फॉर्मूला ये हो गया। अब आप देखिए, मान अगर वाटर न्यूट्रल है, न्यूट्रल होने का मतलब है उसमें एसिडिक करेक्टर भी नहीं है, बेसिक करेक्टर भी नहीं है, तब हाइड्रोजन आयन का कॉन्सेंट्रेशन और हाइड्रोक्साइड आयन का कॉन्सेंट्रेशन, ये स्क्वायर ब्रैकेट में जो हम लिख रहे हैं वो कॉन्सेंट्रेशन है। तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर H पॉजिटिव लिखा है मतलब हाइड्रोजन आयन का कॉन्सेंट्रेशन, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर OH नेगेटिव लिखा है मतलब हाइड्रोक्साइड आयन का कॉन्सेंट्रेशन, ये बराबर होता है टेन पावर माइनस सेवन, इसको हम कहते हैं मोल पर लीटर। कॉन्सेंट्रेशन क्या है भाई? नंबर ऑफ आयंस या नंबर ऑफ मोल्स पर लीटर, ठीक है। तो मोल कंसेप्ट भी शायद आपने पढ़ा होगा, तो ये फिलहाल नंबर आप समझ लीजिए इसको, इतना होता है। इसके बाद एक आता है आयोनिक प्रोडक्ट, और ये 25 डिग्री सेल्सियस पे है, ये भी याद रखिए। आयनिक प्रोडक्ट में हमने क्या करना है, किसको, water, ionic product of water, इसको अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इसको के डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, तो ये है H positive into O H negative, तो ये क्या होगा ten power minus seven into ten power minus seven, तो दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा टेन पावर माइनस फोर्टीन, ये है एट ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो अगर मैं न्यूट्रल वाटर के लिए पीएच वैल्यू निकालूं, न्यूट्रल या वाटर के लिए अगर मैं पीएच वैल्यू निकालूं तो क्या होगा, वाटर के लिए पीएच निकालूं तो ये होगा minus of log hydrogen ion concentration. So minus of log, water में कितना है हाइड्रोजन आयन का कॉन्सेंट्रेशन, टेन पावर माइनस सेवन, तो अभी इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना नहीं है, टेन पावर माइनस सेवन। अब लॉग कैसे काम करता है भाई ये आप समझ लीजिए, जो भी टेन की पावर में यहाँ होगा वो आ जाएगा आगे, तो माइनस सेवन आगे आ गया, यहाँ माइनस पहले से है तो आगे आके तो ये मल्टीप्लाई होगा ना, तो seven multiplied by minus seven और ये है लॉग टेन। ये आप याद रखिए लॉग टेन की वैल्यू होती है वन, तो लॉग टेन वन हो गया, seven multiply by seven is equal minus multiplied by minus seven is equal to seven. तो वाटर की जो पीएच है वो आती है सेवन, और सेवन पीएच दिखाता है ये है न्यूट्रल।
इसके बाद अगर आप क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा एसिड ऐड कर देंगे। एसिड ऐड करेंगे किसमें, वाटर में। तो वाटर कैसा हो जाता है, एसिडिक होगा कि नहीं होगा? पानी में थोड़ा सा एसिड मिला देंगे तो वाटर तो एसिड हो गया। अब आप देखिए एसिड क्या करता है, हाइड्रोजन आयन देता है। पहले से वाटर में कितने हाइड्रोजन आयन है, टेन पावर माइनस सेवन। तो ये बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? कुछ नंबर होगा, ये कुछ भी नंबर हो सकता है, तो ये बढ़ जाएगा। ठीक है, हाइड्रोजन आयन का कुछ नंबर है, पहले से टेन पावर माइनस सेवन है तो ये बढ़ गया। तो बढ़ गया तो ये कितना हुआ, अगर टेन पावर माइनस सेवन से बड़ा नंबर लेना है तो मान लीजिए ये टेन पावर सिक्स है, माइनस सिक्स, तो आपको ये पता होगा ten power minus six is greater than ten power minus seven. तो एसिडिक का अगर हम क्या निकालें भाई, पीएच निकालें एसिडिक एसिडिक सब एसिडिक मीडियम का, उसके लिए क्या होगा, जो कॉन्सेंट्रेशन है वो टेन पावर माइनस सिक्स हो सकती है, ten power minus five, ten power minus four and so on, ten power minus ten power zero भी हो सकता है। टेन पावर जीरो का मतलब होता है वन, तो बहुत ज़्यादा हो गया ये, ठीक है। तो ये है सब टेन पावर माइनस सेवन से बड़े नंबर। तो अगर मैं टेन पावर माइनस सिक्स के लिए पीएच निकालूं तो कितना होगा, minus of log ten power minus six. तो ये कैसे आएगा, ऊपर की तरफ तरह सिक्स आ जाएगा। तो मतलब पीएच अगर कम हो रहा है, इसका मतलब है क्या हो रहा है, एसिडिक करेक्टर बढ़ रहा है। इसलिए सेवन को हम कहते हैं न्यूट्रल, और सेवन से नीचे six, five, four, three, two, one and zero. Zero से कम भी हो सकता है पर वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होगा। नॉर्मल केसेस में हम जीरो तक लेते हैं, जीरो से नीचे भी पॉसिबल है भाई, ये आप याद रखिए। तो ये हो जाएगा एसिडिक, ठीक हो जाएगा। अब अगर हम क्या करें, वाटर में हम क्या करते हैं, बेस मिला दें। बेस अगर मिला दें तो ये बेस क्या देगा भाई, hydrogen, hydronium ion, sorry hydroxide ion देगा। और यहाँ हाइड्रोजन आयन कितने हैं, टेन पावर माइनस सेवन है। और आपको पता है हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन आपस में कंबाइन करके क्या देते हैं, एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव कंबाइन में करके देते हैं वाटर एच टू ओ। तो कुल मिला के ये जो हाइड्रोक्साइड आयन है ये क्या कर रहा है, वाटर के जो प्रोटॉन है उनको कम कर रहा है, मतलब टेन पावर माइनस सेवन से कम हो गए। तो टेन पावर माइनस सेवन से कम का मतलब कितने, इससे छोटा नंबर क्या होगा, ten power minus eight, ten power minus nine, ten power minus ten. और ये कहाँ तक हो सकता है भाई, टेन पावर माइनस फोर्टीन। क्यों टेन पावर माइनस फोर्टीन तक, क्योंकि आयनिक प्रोडक्ट कितना है, टेन पावर माइनस फोर्टीन। अभी हमने कुछ देर पहले देखा था आयनिक प्रोडक्ट है टेन पावर माइनस फोर्टीन, तो ये माइनस फोर्टीन तक हो सकता है। इसका मतलब है ये जो नंबर है ये टेन पावर माइनस सेवन से छोटे हैं और यहाँ हाइड्रोजन आयन की concentration ten power minus seven से कम है। ठीक है, कम है तो ये क्या हो जाएगा, ये कब हो रहा है, जब हम बेस को ऐड कर रहे हैं, तो इसका मतलब है बेसिक सोल्यूशन में क्या होगा, पीएच सेवन से क्या होगी, कम होगी। कैसे कम, सॉरी सेवन से ज़्यादा होगी, मोर, राइट। इसको हम निकालते हैं, देखिए टेन पावर माइनस एट कैसे हुआ, जब हमने वाटर में बेस मिलाया तो वो बेसिक हो गया। इसके लिए अगर आप पीएच निकालोगे तो ये आएगा minus of log ten power minus eight, ये एट आगे चला जाएगा, इसको एट बना देगा। ऐसी आप नाइन के लिए निकालोगे, टेन के लिए निकालोगे, माइनस फोर्टीन के लिए निकालोगे तो फोर्टीन आएगा, राइट। तो कुल मिला के सात से ऊपर अगर पीएच आ रही है तो वो बेसिक होगा। तो मैंने आपको बताया सेवन में होगा भाई, यहाँ लिख लेता हूँ मैं, सेवन में होगा न्यूट्रल, ठीक है। सेवन से नीचे six, five, four, three, two, one, in zero, ये हो जाएगा एसिडिक। और सेवन से ज़्यादा अगर है eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, ये हो जाएगा बेसिक। तो ये मैंने आपको समझाया कॉन्सेप्ट किसका, पीएच वैल्यू का, ठीक हो जाएगा। तो अगर हम इसको इंडिकेटर की हेल्प से देखें तो इंडिकेटर क्या करता है भाई, अलग-अलग पीएच रेंज में अलग-अलग कलर देता है। तो आप अपनी बुक में देखेंगे तो जो यूनिवर्सल इंडिकेटर है, इंडिकेटर एक है, वो अलग-अलग कलर में, अलग-अलग पीएच में अलग-अलग कलर देते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक हो जाएगा। तो कई टाइप के इंडिकेटर होते हैं भाई। तो जैसे आपका अगर हम देखेंगे लिटमस एक इंडिकेटर है, आपने लैब में देखा होगा। मिथाइल ऑरेंज एक इंडिकेटर है, मिथाइल ऑरेंज। फिनोप्थिलीन एक इंडिकेटर है, ठीक है। ये सारे इंडिकेटर हैं, एसिड बेस इंडिकेटर हैं। तो ये इंडिकेटर क्या करते हैं, कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए, ये इंडिकेटर बताते हैं कि सब्सटेंस क्या है, एसिडिक है या बेसिक है, बस यही बताते हैं, ठीक होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने क्या किया, बे एसिड में आपने ब्लू लिटमस पेपर ऐड किया, मान लीजिए ये एसिड है, इसमें आपने ब्लू लिटमस ऐड किया, तो ब्लू लिटमस कैसा हो जाएगा, रेड। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जो आपने कंपाउंड लिया था वो एसिडिक था। अगर वो रेड में चेंज नहीं होता है तो वो एसिडिक नहीं होगा, राइट। वो न्यूट्रल भी हो सकता है, बेसिक भी हो सकता है। इन द सेम वे कोई सब्सटेंस अगर क्या कर रहा है, रेड लिटमस को ब्लू कर दे रहा है, तो वो क्या होगा, वो होगा बेस।
रेड को ब्लू कर दे रहा है तो वो होगा बेस। ये मैं लिटमस में आपके केस में आपको बता रहा हूँ। अलग अलग इंडिकेटर कुछ नेचुरल भी होते हैं, कुछ सिंथेटिक भी होते हैं। अलग अलग इंडिकेटर में अलग अलग टाइप का कलर आपको मिलता है। इसका एक ड्रॉबैक ये है कि ये आपको स्ट्रेंथ नहीं बता सकता है। स्ट्रेंथ का मतलब है कोई एसिड वीक एसिड है या स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये नहीं बताएगा। ठीक है, क्योंकि हमने क्या देखा है भाई, सेवन वाला तो है न्यूट्रल, अब सिक्स वाला भी एसिड, फाइव वाला भी एसिड, पीएच में बता रहा हूँ, four three two one zero, ये सब एसिड हैं, हैं कि नहीं हैं? तो ये सब एसिड एक जैसे थोड़ी हैं, जितना कम पीएच होगा उतना स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, मतलब नीचे जाने पर पीएच एसिड क्या हो रहा है, स्ट्रॉन्ग एसिड हो रहा है। तो ये आपको नॉर्मल इंडिकेटर नहीं बता पाएगा, litmus, phenyl, methyl orange, phenolphthalein, ये आपको नहीं बता पाएँगे। ठीक है, तो ये कौन बता पाएगा भाई, ये बताता है यूनिवर्सल इंडिकेटर। कौन बताता है? Universal indicator. Universal indicator आप देखोगे एक पेपर स्ट्रिप की फॉर्म में आता है, एक पेपर स्ट्रिप की फॉर्म में आता है या लिक्विड सॉल्यूशन की फॉर्म में भी आता है। आपकी लैब में आपने देखा होगा या आप देखोगे, राइट। तो ये क्या करता है भाई, पेपर स्ट्रिप या सॉल्यूशन की फॉर्म में ये क्या देता है, डिफरेंट कलर देता है। डिफरेंट कलर, ये कलर मैं लिख रहा हूँ, कलर फॉर डिफरेंट पीएच, ठीक है। ये क्या देता है, डिफरेंट कलर देता है डिफरेंट डिफरेंट पीएच के लिए। मतलब जीरो पीएच के लिए कुछ और कलर होगा, वन पीएच के लिए कुछ और कलर होगा, सेवन पीएच के लिए कुछ और कलर होगा, एट के लिए कुछ और, इलेवन के लिए कुछ और। तो अगर आप एसिड और बेस के साथ इसकी रिएक्शन करवाएँगे तो जनरली जब आपने, ये होता है येलो कलर का ऑलमोस्ट, ठीक है, ये ऑलमोस्ट येलो कलर का होता है। इसको अगर आप मान लीजिए किसी, किसी सब्सटेंस में ऐड करें, मान लीजिए वो एसिड है और उसमें जब आपने क्या किया, पीएच पेपर भी इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर को, और वो दे रहा है आपको रेड कलर। तो आपने देखना है चार्ट से जो आपकी बुक में बना हुआ है, रेड कलर के करस्पॉन्डिंग कौन सा पीएच आएगा, तो आप देखेंगे ज़ीरो, मतलब ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक हो जाएगा। अगर कलर आ रहा है ग्रीन तो फिर आपने देखना है ग्रीन में कौन सा पीएच होगा, तो ये लगभग लगभग सिक्स के करीब आएगा, ठीक है। तो मतलब ये क्या है, वीक एसिड है। अगर ये आता है ब्लू, अगर कलर आता है ब्लू, तो ब्लू का मतलब फिर आपने देखना है ब्लू कलर में कौन सा पीएच है, तो ये पीएच है करीब करीब नाइन, तो मतलब ये स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, या बेस है। और अगर ये कलर आता है वायलेट, वायलेट, ठीक है। तो ये क्या आता है फिर 14, तो ये स्ट्रॉन्गेस्ट बेस हो गया। कुल मिला के यूनिवर्सल इंडिकेटर आपको एसिड की या बेस की स्ट्रेंथ भी बता सकता है, और वो कैसे बताता है, वो बताता है कलर के हिसाब से कितनी पीएच होगी। मतलब हर कलर के लिए पीएच फिक्स है, जीरो के लिए कुछ है, वन के लिए कुछ है और थर्टीन फोर्टीन के लिए अलग अलग पीएच है। तो सेवन में जो कलर है वो आपने देखना है कौन सा कलर है। तो सेवन है हो गया न्यूट्रल, सेवन से आप नीचे चलते हैं तो एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ती है, और सेवन से ऊपर अगर आप चलते हैं तो बेस की स्ट्रेंथ बढ़ती है भाई, ठीक है। सेवन से अगर आप ऊपर चलेंगे तो क्या हो गया एक जी, बेस की स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी। तो फोर्टीन वाला होगा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस और जीरो वाला होगा इनमें स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, राइट। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। हमने पढ़ा है एसिड बेस को कैसे बनाएंगे और क्या-क्या मेथड उनके बनाने के हैं, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी क्या-क्या है और इंडिकेटर क्या होते हैं। इंडिकेटर मैंने आपको बताई है, दो टाइप के इंडिकेटर आपने ध्यान देने हैं। एक तो हो गया कॉमन एसिड बेस इंडिकेटर, दो टाइप के इंडिकेटर हैं। एक हो गया आपका कॉमन एसिड बेस इंडिकेटर जो बहुत ज़्यादा काम के नहीं है फिर भी यूज़ में होते हैं। तो इसमें आपने आपको बताया मैंने आ, क्या क्या है आपका, लिटमस है, मिथाइल ऑरेंज है, फिनोप्थिलीन है, ये सारे कॉमन एसिड बेस इंडिकेटर हैं। और एक होता है यूनिवर्सल इंडिकेटर। तो universal indicator, common acid base indicator केवल ये बताता है कि गिवन सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है, जबकि यूनिवर्सल इंडिकेटर ये बता देता है कि ये कितना एसिडिक है और कितना बेसिक है, राइट। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you for watching, thank you.